दोस्तों, बात करने वाले हैं डेल्टा कॉर्प लिमिटेड के बारे में। Q3 के नंबर डिक्लेयर हो चुके हैं और अब आगे की चाल किस तरीके से शेयर के अंदर देखने को मिल सकती है। दोस्तों, आपको बताना चाहूँगा कि आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस अगर खरीदारी करना पसंद करते हैं, यानी कि इस क्वार्टर में आप खरीदते हैं, अगले वाले क्वार्टर में आप निकालते हैं, तो, तो नतीजों से पहले काफ़ी डिफरेंस हमें स्टॉक के अंदर देखने को मिलता है। तो यहाँ पे हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे कि 2022 के अंदर कितना बड़ा धमाका हमें डेल्टा कॉर्प के अंदर देखने को मिलेगा और हाल फिलहाल में किस तरह की एक्टिविटी इस समय कंपनी के बिजनेस के अंदर देखने को मिल रही है। तो दोस्तों, बात करते हैं नतीजों के अंदर इस बार कितना रुझान देखने को मिला है। ये जो फर्स्ट कॉलम आपको दिखाई दे रहा है ये प्रेजेंट क्वार्टर के रिजल्ट्स हैं। ये जो दूसरा कॉलम आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है ये पिछले वाले क्वार्टर के नतीजे हैं और ये जो तीसरा कॉलम आपको दिखाई दे रहा है ये पिछले साल के रिजल्ट्स हैं। तो शुरुआत करेंगे टोटल इनकम से और आपको बताना चाहूँगा कि वैल्यू लाख के अंदर है, करोड़ में कन्वर्ट करके आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, यहाँ पे टोटल इनकम इस बार कंपनी की जो निकल कर आई है वो लगभग दो करोड़ के आसपास निकल कर आई है। तो दो करोड़ प्रेजेंट क्वार्टर में दिखाई दे रही है और अगर आप पिछले पिछले वाले क्वार्टर की बात करते हैं तो लगभग बयासी लाख के आसपास ये वैल्यू दिखाई दे रही थी। तो quarter on quarter basis company की टोटल इनकम बढ़ते हुए नजर आ रही है। इसी तरीके से अगर पिछले साल की बात करें तो एक करोड़ के आसपास ये वैल्यू निकल कर आ रही थी, तो वहाँ से भी तेज़ी देखने को मिली है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस भी कंपनी की टोटल इनकम बढ़ती हुई नजर आ रही है। अब अगर बात की जाए कंपनी के खर्चों के बारे में तो एक करोड़ के आसपास कंपनी के खर्चे निकल कर आ रहे हैं और अगर पिछले वाला क्वार्टर देखें तो एक करोड़ के आसपास ये वैल्यू आपको दिखाई दे रही थी। इसी तरीके से अगर पिछले साल की बात करें तो लगभग एक करोड़ के आसपास ये वैल्यू आपको पिछले साल भी दिखाई दे रही थी। तो एक करोड़ पचपन लाख के आसपास आपको प्रेजेंट क्वार्टर में दिखाई दे रहे हैं और एक करोड़ के आसपास आपको पिछले वाले क्वार्टर में दिखाई दिए थे। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस खर्चे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। इसी तरीके से ईयर ऑन ईयर बेसिस की बात करते हैं तो भी खर्चों के अंदर बढ़त देखने को मिल रही है। अब अगर बात की जाए प्रॉफिट बिफोर टैक्स की तो देखिए लगभग पचानवे लाख के आसपास निकल कर आया है प्रेजेंट क्वार्टर में। और अगर आप पिछले वाला क्वार्टर देखें तो ओवरऑल लॉस में आपको ये दिखाई दे रहा था, तो वहाँ से तेज़ी के संकेत कंपनी के अंदर मिले हैं। और अगर पिछले साल की बात की जाए तो वहाँ पर लगभग चार लाख के आसपास ये वैल्यू आपको दिखाई दे रही थी। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस बढ़त है, साथ ही में ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अब बात करते हैं मुनाफे की, तो सत्तर लाख के आसपास प्रॉफिट कंपनी का दिखाई दे रहा है, जो कि पिछले बार यानी कि पिछले वाले क्वार्टर में ओवरऑल लॉस में था, तो वहाँ से तेज़ी के संकेत कंपनी के अंदर मिले हैं। इसी तरीके से अगर पिछले साल की बात करें तो ओवरऑल वहाँ से भी तेज़ी के संकेत कंपनी के अंदर दिखाई दे रहे हैं। तो बम्पर तेज़ी नतीजों के अंदर देखने को मिल रही है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, साथ ही में ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी का मुनाफा बढ़ता हुआ नजर आया है। साथ ही में दोस्तों बताना चाहूँ कि अगर अर्निंग पर शेयर पर नज़र डालें तो पिछले बार नेगेटिव में दिखाई दे रहा था और इस बार पॉजिटिव, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस बढ़त दिखाई दे रही है। इसी तरीके से ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी कंपनी के अंदर तेजी देखने को मिल रही है। तो बम्पर नतीजे कंपनी ने डिक्लेयर किए हैं इस बार, बड़ी हलचल आपको अब शेयर प्राइस के अंदर देखने को मिल सकती है। देखिए इसके अलावा एक और बड़ा धमाका हमें कंपनी के अंदर देखने को मिल रहा है और वो है पोटेंशियल पब्लिक इशू का। तो देखिए यहाँ पे एक बड़ी मंजूरी मिलती हुई नजर आ रही है। आपको बताना चाहूँगा कि गोसियन नेटवर्क प्राइवेट लिमिटेड, जो कि इस कंपनी की पूर्ण स्वामित्व वाली कंपनी है, यानी कि सहायक कंपनी है। और यहाँ पे जो सलाहकार हैं, बैंकर हैं, तो उनके बीच में एक मध्यस्थता हुई है, तो यहाँ पे फ़िलहाल की डेट में उसको भी उनकी नियुक्ति के लिए भी यहाँ पे मंजूरी ये देते हुए नजर आए हैं। तो ओवरऑल अब कहीं ना कहीं पॉजिटिव इंपैक्ट हमें कंपनी के बिजनेस के अंदर आगे देखने को मिल सकता है। share price की बात करते हैं, दो सौ चौरासी रुपये के आसपास कारोबार करता हुआ नजर आया। आज के दिन स्टॉक के अंदर मामूली सी तेजी हमें देखने को मिल रही है, लेकिन अगर पिछले एक महीने की बात करते हैं तो शेयर के अंदर जो गिरावट देखने को मिली थी लगभग दो सौ छप्पन रुपये के आसपास मान के चल सकते हैं, वहाँ से कुछ तेजी देखने को मिली थी, लेकिन वापस से गिरावट। तो अप एंड डाउन का मूवमेंट अब तक दिखाई दिया था और अब लगातार तेजी के संकेत आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिल रहे हैं। छह महीने के अंदर मजबूत दावेदारी 49% की तेजी आपको स्टॉक के अंदर देखने को मिल चुकी है। इसी तरीके से अगर एक साल की बात करें तो 85% के रिटर्न आपको इस कंपनी के अंदर बनते हुए नजर आए। पाँच साल की बात करते हैं तो शेयर के अंदर लेवल बने थे लगभग साढ़े तीन सौ रुपये से ऊपर के, तो अब रास्ता साफ हो चुका है, कहीं ना कहीं अब वापस से ऊपर की तेजी हमें स्टॉक के अंदर देखने को जरूर मिलनी चाहिए। अब देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करते हैं तो प्रमोटर्स की लगभग तैंतीस दशमलव दो आठ परसेंट की हिस्सेदारी यहाँ पे दिखाई दे रही है। पिछले वाले क्वार्टर में भी इतनी ही थी। देखिए प्लेज शेयर्स यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं कुछ लगभग दो दशमलव चार नौ परसेंट की प्लेज होल्डिंग भी यहाँ पे बनी हुई है। पिछले वाले क्वार्टर में भी आपको इतनी ही प्लेज होल्डिंग यहाँ पे देखने को मिल रही थी। म्यूचुअल फंड्स की बात करते हैं तो छः दशमलव सात तीन परसेंट की होल्डिंग बनी हुई है। इसी तरीके से डीआईएस की बात करें तो क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे माल उठाया गया है। एफआईएस की बात करते हैं तो लगातार बिकवाली का प्रेशर जारी है। लेकिन अगर बात करते हैं रिटेल निवेशकों की तो पिछले कई क्वार्टर से लगातार खरीदारी करते हुए नजर आ रहे हैं। 53% की होल्डिंग है टोटल, इसमें से लगभग 25% के आसपास रिटेल निवेशक हैं और अगर अदर पार्टीज़ की बात की जाए तो 28% के आसपास दिखाई दे रहे। तो देखिए नतीजे अच्छे खासे निकल कर आए हैं, बड़ी हलचल आपको देखने को मिल सकती है। खरीदारी अगर आप इस कंपनी के अंदर करना चाहते हैं तो कम कम शेयर के साथ में शुरुआत कर सकते हैं और जो लेवल आपको इससे पहले इसी स्टॉक के अंदर हाई लेवल बनते हुए नजर आए थे, ये स्टॉक वापस से अब कहीं ना कहीं लॉन्ग टर्म के अंदर तैयारी करता हुआ नजर आने वाला है। दोस्तों अगर आप नए हैं, डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो आप UPSTOX के अंदर डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.